डियर फ्रेंड्स, चलिए हम लोग चलते हैं आज नाइन्थ क्लास के लिए Science सब्जेक्ट को पढ़ते हैं। जैसा कि पता होगा नाइन्थ क्लास CBSE वाले के लिए, CBSE वालों के लिए हम लोग अभी मोशन चैप्टर को पढ़ रहे थे। और डियर स्टूडेंट्स, जैसा कि आप जानते हैं मोशन, मोशन वाले चैप्टर में हम लोग मोशन के इक्वेशन के बारे में पढ़ रहे थे। टोटल मोशन के इक्वेशन तीन ठो होता है, पता है ना। एक होता है v बराबर u प्लस ए टी, एक होता है s बराबर u t plus half A T square, एक होता है two A S is equal to V square minus U square. ये चीज़ें तो होता है। तो चलिए हम लोग पिछले क्लास में आप जानते हैं कि v बराबर u प्लस ए टी को प्रूफ किए थे। वैसे ही आज हम लोग पता है क्या सीखने वाले हैं? आज हम लोग सीखने वाले हैं प्रूफ। क्या सीखने वाले हैं? प्रूफ। किसका? तो s बराबर u t plus half A T square. ये चीज़ें हम लोग प्रूफ करने वाले हैं by graphical method. Graphical method यानी कि ग्राफिकल मेथड से हम लोग s बराबर u t plus half A T square को पढ़ने वाले हैं। तो आपको पहले ये फार्मूला प्रूफ करने के लिए, ये फार्मूला प्रूफ करने के लिए जो आपको ग्राफ बनाना होगा वो आपको जैसे पहले हम लोग वेलोसिटी टाइम का ग्राफ बनाए थे ना, सेम वही वेलोसिटी टाइम का ग्राफ आपको बनाना है। तो आप यहाँ पे लिखिएगा स्केच। स्केच का मतलब होता है खींचना। क्या खींच रहे हैं? तो वेलोसिटी टाइम ग्राफ, हम लोग वेलोसिटी टाइम ग्राफ को खींच रहे हैं। तो जैसा कि आप पता है वेलोसिटी टाइम ग्राफ में ऐसे होता है, एक तरफ x यहाँ लिखते हैं, यहाँ x डैश, यहाँ होता है y, यहाँ होता है y डैश, इधर होता है टाइम, पता है ना, इधर टाइम होता है क्योंकि हम लोग किसका ग्राफ खींच रहे हैं, वेलोसिटी टाइम का ग्राफ खींच रहे हैं। तो एक तरफ टाइम और दूसरे तरफ वेलोसिटी होता है, ठीक है। अब चूंकि यहाँ पे जो कटान बिंदु है इसको हम लोग ओ बोल रहे थे, और जैसा वहाँ पे ग्राफ बनाए थे वैसे ही यहाँ पे भी ग्राफ बनाएंगे। आपको पता है कि एक पार्टिकल्स जो है ए से चलना स्टार्ट करता है, स्ट्रेट लाइन मोशन करता है, ठीक है, और बी तक के जाता है, पता है ना। और इसको हम लोग एक डॉट डॉट लाइन से नीचे मिलाते हैं, उसको हम लोग सी बोलते हैं। और एक स्ट्रेट लाइन इसको अगर हम लोग मिलाते हैं, इसको हम लोग डी बोल देते हैं। और फिर यहाँ पे स्ट्रेट लाइन से अगर मिलाते हैं, इसको हम लोग ई बोल देते हैं, ठीक है। ये हो गया ई।
तो इस तरीके से ये पॉइंट तो ए हो गया, यहाँ ई हो गया। और पता है ना, यहाँ से लेकर यहाँ तक के यू होता है इनिशियल वेलोसिटी, और यहाँ से लेकर यहाँ तक के we velocity होता है, वी होता है यानी कि फाइनल वेलोसिटी। आप यहाँ पे जो इस्तेमाल करेंगे वो क्या-क्या हम लोग माने हुए हैं वो आपको लिखना पड़ेगा। यहाँ से यहाँ तक टी वैल्यू है, यहाँ से मानना पड़ेगा लेट। इसमें हम क्या-क्या माने तो ओ से लेकर ए तक के डिस्टेंस को यू माने हैं, ओ से लेकर ई तक के डिस्टेंस को वी माने हैं, ओ से लेकर सी तक के डिस्टेंस को टी माने हैं। ठीक है, यहाँ तक तो क्लियर है। अच्छा, अब हम लोग काम क्या करेंगे, आप यहाँ पे एक ओ ए बी सी एरिया को देखिए, जिसको हम लोग यहाँ पे कलर करने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पे जब भी हम लोगों का एरिया निकालते हैं तो वो एक तरह का दूरी निकलता है। तो आप ऐसा ही फिगर को स्केच करेंगे, खींचेंगे, ताकि ये पता चलेगा कि हम लोग कर क्या रहे हैं। आप देख पा रहे होंगे इसको हम लोग क्या कर दिए, एक कलर कर दिए। किस एरिया को कलर किए हैं, ओ ए बी सी, इस एरिया को कलर किए हैं। इस एरिया को हम लोग बोलेंगे ट्रेपेजियम। ये किस तरह का फिगर बन रहा है, ओ ए बी सी एक तरह का ट्रेपेजियम है, और ट्रेपेजियम का जब आप एरिया निकालेंगे वही हो जाता है डिस्टेंस। ठीक है, क्योंकि अगर आप ये समझिए कि हमें डिस्टेंस जब भी निकालना होगा तो हम क्या करेंगे, उसका एरिया को निकालेंगे, तो जो एरिया निकलेगा वही मेरा डिस्टेंस होगा। तो आप यहाँ पे देखिए कि डिस्टेंस, डिस्टेंस को हम लोग किससे सूचित करते हैं, तो एस से। डिस्टेंस को एस से सूचित करते हैं। एस बराबर यहाँ एरिया निकाल लेंगे तो एस का वैल्यू निकाल दे, निकल जाएगा। तो area of trapezium, trapezium, trapezium कौन सा एरिया, तो ओ ए बी सी का एरिया, ओ ए बी सी का एरिया, तो एरिया ओ ए बी सी। ठीक है, तो जैसा कि आप जानते हैं एस का एस लिखेंगे, और ये ट्रेपेजियम जो दिख रहा है ओ ए बी सी, इसमें से दो ठो एरिया है, एक को मान लेंगे फर्स्ट और एक को मान लेंगे सेकंड। फर्स्ट वाला देखिए, फर्स्ट वाला यहाँ से यहाँ आ रहा है, ये जहाँ मेरा पेन देख घूम रहा है वहाँ देखिए, तो एक तरह का रेक्टेंगल बन रहा है, और सेकेंड वाला एक ट्रायंगल बन रहा है। तो हमको टोटल ट्रेपेजियम का एरिया निकालना है या फिर ओ ए बी सी का एरिया निकालना है, तो फर्स्ट का एरिया प्लस सेकेंड का एरिया दोनों को जोड़ देंगे। तो area of first, area of first region, first region plus एरिया ऑफ सेकेंड रीजन, ठीक है। फर्स्ट एरिया को और सेकेंड एरिया दोनों को ऐड कर देंगे तो टोटल नहीं निकल जाएगा। अब हम लोग बात करते हैं कि फर्स्ट रीजन क्या है। तो फर्स्ट रीजन एक तरह का रेक्टेंगल है, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं एरिया ऑफ रेक्टेंगल और इसको लिख सकते हैं एरिया ऑफ ट्रिएंगल, ठीक है। एरिया ऑफ ये हो गया रेक्टेंगल और एरिया ऑफ हो गया एक ट्रिएंगल। अब जैसा कि जानते हैं एरिया ऑफ रेक्टेंगल का फार्मूला क्या होता है, लेंथ इनटू ब्रेथ। तो यहाँ पे इस रेक्टेंगल में लेंथ कितना है, ओ सी, ब्रेथ कितना है, सी डी, तो यहाँ लिख देंगे O C into C D plus area of triangle का फार्मूला क्या होता है, half into base into height. तो यहाँ पे बेस कितना है, ए से लेकर डी तक के बेस है, तो ए डी इंटू इसका हाइट कितना है, तो हाइट, हाइट बी डी है, तो यहाँ पे रख दीजिए बी डी, ठीक है। और इधर तो हम लोगों का एस एस ही रहेगा, ठीक है। चलिए उसके बाद देखते हैं कि क्या होता है। अब आप देख पा रहे होंगे इस, इस एस को तो हम लोग यहाँ एस ही लिखने वाले हैं, मतलब कि इधर S is equal to O C, तो यहाँ ओ सी का डिस्टेंस कितना है, टी, तो यहाँ ओ सी के जगह पे लिख दिए T into O C D. C D का मतलब ये वाला सी से लेकर डी तक के सी डी हुआ, यानी कि सी डी और ओ ए दोनों तो इक्वल होगा ना, क्योंकि रेक्टेंगल में आमने सामने का जो साइड होता है वो इक्वल होता है, इसलिए सी डी के जगह पे हम लोग ओ ए भी रख सकते हैं, और ओ ए का वैल्यू कितना है, ए, तो यहाँ हो जाएगा ए, ठीक है। सॉरी ए नहीं, यहाँ पे यू है ना, ओ से लेकर यू है, तो यहाँ पे ए नहीं, सॉरी यू, यू रख देंगे। फिर प्लस है तो प्लस देंगे, फिर हाफ यहाँ ए डी, तो ए से लेकर डी तक का दूरी, तो ए से लेकर डी बोलिए चाहे ओ से लेकर सी बोलिए, इसके सामने ये है रेक्टेंगल के, तो आमने सामने तो इक्वल होगा, तो ए डी का भी वैल्यू कितना होगा, टी होगा, तो आप इसके जगह पे कितना रख दीजिए, टी इंटू, उसके बाद देख रहा, देख पा रहे होंगे बी डी है, तो बी डी कहाँ से कहाँ तक, यहाँ से लेकर यहाँ तक बी डी है, तो बी डी के जगह पे हम लिख सकते हैं क्या कि बी सी में से सी डी को घटा दीजिए, यानी कि ये वाला जो बी डी है तो बी डी के जगह पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, पूरा, पूरा का मतलब B C minus C D, तो इस तरीके से यहाँ पे लिख दीजिए B C minus C D, किसके जगह पे, बी डी के जगह पे। क्यों, क्योंकि बी डी का जो वैल्यू आएगा वो टोटल बी सी में से सी डी को घटाने पे आएगा। और देखिए कोई चीज़ हम लोग जब प्रूफ करना होता है ना, तो आपको ये पता होना चाहिए कि हम लोग इसी तरीके से प्रूफ करेंगे तभी आएगा, नहीं तो अगर अपने तरीके से कुछ कुछ कीजिएगा तो कभी नहीं आएगा। इसलिए प्रूफ करने वाला जो केस है उसको अपने तरीके से आपको प्रैक्टिस करना पड़ता है।
अब यहाँ पे देखिए u को t से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ यू टी हो गया plus half into T into, अब यहाँ पे देखिए तो बी सी, बी सी का वैल्यू कितना होगा, तो बी सी, बी सी का मतलब यहाँ से लेकर यहाँ तक बी सी हुआ, इसके सामने कौन है, ई ओ है ना, इसके सामने, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक का दूरी भी होता है, तो इसलिए बी सी का वैल्यू कितना हो गया, v माइनस सी डी का वैल्यू कितना हुआ, तो सी डी का वैल्यू देखिए सी से लेकर डी तक, तो सी से डी बोलिए चाहे ओ से लेकर ए बोलिए, तो कितना हो गया यू, ठीक है। अब आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि अगर यहाँ पे क्या बन रहा है, T into V minus U. आपको पता होना चाहिए कि हम लोग यहाँ पे चूंकि ए बराबर क्या फार्मूला होता है, v माइनस यू बटा में टी, यही ना फार्मूला होता है। अब हम लोग इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो इसको हम लोग क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो ऊपर टी ले जाएंगे, तो यहाँ v माइनस यू, यहाँ v माइनस यू बटा में ए भी हो सकता है, हो सकता है ना, यानी कि टी के जगह पे हम लोग कितना रख सकते हैं, आ, यानी कि सॉरी यहाँ पे हम लोग ये लिख सकते हैं, चूंकि फार्मूला होता है ए बराबर v minus U by T, ये तो हम लोग कहाँ से फार्मूला होता है ये, तो एक्सेलरेशन से होता है, ठीक है। अब हम लोग इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे, तिरछा तिरछी मल्टीप्लाई करेंगे, तो ए को टी से मल्टीप्लाई करेंगे क्या होगा, A T is equal to यहाँ क्या बनेगा, v माइनस यू. तो इस तरीके से आप देख पा रहे हैं कि v माइनस यू के जगह पे हम लोग कितना रख सकते हैं, तो ये चीज़ जो है, ये चीज़ है वो राइट साइड लिख लीजिएगा, ताकि हम लोग यहाँ पे ये लिख सकें कि एस बराबर U T plus half into T into इस v माइनस यू के जगह पे कितना रखेंगे, तो v माइनस यू के जगह पे रखेंगे ए टी, तो यहाँ रख दीजिए ए टी। तो टोटल मिलाकर कितना हो गया, एस बराबर U T plus half A T को टी से मल्टीपल करेंगे तो टी स्क्वायर। तो डियर स्टूडेंट्स इस तरीके से हम लोग इसका प्रूफ करेंगे। तो आज हम लोग एक प्रूफ को देखें, कौन सा प्रूफ, एस बराबर U T plus half half A T square, यही हम लोग को फार्मूला प्रूव्ड हो गया। जहाँ पे अगर हमसे कोई पूछेगा कि where, where S is equal to क्या है, तो एस होता है डिस्टेंस, यू क्या है, तो यू होता है इनिशियल वेलोसिटी, यू क्या होता है इनिशियल वेलोसिटी, ठीक है। और उसके बाद ए क्या है, तो ए के बारे में जैसा हम लोग जानते हैं acceleration, acceleration A double S C के पावर एन है तो एसेलरेशन, टी का मतलब क्या, टाइम। तो इस तरीके से आज हम लोग दूसरा इक्वेशन प्रूफ किए जिसका नाम है एस बराबर U T plus half A T square. जरा फिर से इसको रिवाइज करते हैं कि हम लोग एस बराबर U T plus half A T square को प्रूफ करने में क्या-क्या काम किए हैं वो जरा समझते हैं, ठीक है। तो अच्छे से हम लोग समझेंगे। सबसे पहले हम लोग किए क्या कि प्रूफ करना है एस बराबर U T plus half A T square किस मेथड से, ग्राफिकल मेथड से। तो हम लोगों को सबसे पहले करना होगा वेलोसिटी टाइम ग्राफ बनाना होगा, ये ग्राफ बनाना होगा। ये ग्राफ अच्छा से बनाइएगा। यहाँ ओ है जहाँ पे कटता है, एक पॉइंट ए है, यहाँ बी है, यहाँ सी है, यहाँ डी है, यहाँ ई है। ओ से लेके ए तक का दूरी को हम लोग यू बोल रहे हैं, मतलब इनिशियल वेलोसिटी। ओ से लेकर ई तक की दूरी को हम लोग बोलते हैं वी, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक दूरी को बोलते हैं वी, फाइनल वेलोसिटी। ओ से लेकर सी तक के डिस्टेंस को हम लोग टाइम बोलते हैं, क्योंकि इधर टाइम है तो टाइम हो गया। और सबका वैल्यू में हम जो जो चीज़ माने हैं, लेट ओ ए बराबर जो माने, ओ ई बराबर माने, ओ सी बराबर माने। फिर इसके बाद यहाँ पे चूंकि हमें क्या प्रूफ करना है, एस बराबर U T plus half A T square, तो आपको याद रखना पड़ेगा कि एस का जो फार्मूला प्रूफ किया जाता है वो एरिया से प्रूफ किया जाता है। तो यहाँ एक एरिया बन रहा है, कौन सा, ट्रेपेजियम। कौन सा ट्रेपेजियम है, O A B C O, O A B C, O A B C एक ट्रेपेजियम है। तो एक ट्रेपेजियम का एरिया निकालने के लिए दो पार्ट में आपको तोड़ना पड़ेगा, नंबर वन नंबर टू, ठीक है। तो यहाँ पे आपको दो अलग-अलग फॉर्म में तोड़ना पड़ता है, फर्स्ट रीजन सेकेंड रीजन, और दोनों को फिर ऐड कराना पड़ता है, area of first area of second region. अब फर्स्ट रीजन को देखिए तो एक तरह का रेक्टेंगल बन रहा है, इसलिए यहाँ पे लिख दिए area of rectangle. Second region बन रहा है ट्रायंगल, तो यहाँ लिख दीजिए एरिया ऑफ ट्रायंगल। अब एरिया ऑफ रेक्टेंगल क्या होता है, लेंथ इनटू ब्रेथ। तो यहाँ लेंथ कितना, ओ सी, ब्रेथ कितना, सी डी। आप ब्रेथ ओ ए भी लिख सकते हैं, बात बराबर है, तो ब्रेथ कोई सा भी लिख सकते हैं, plus half into base into height. तो यहाँ पे बेस कितना है, ए डी बेस है, और हाइट इसका कितना है, बी डी। तो यहाँ पे आप बी डी हाइट लिख सकते हैं, चाहे बी डी भी हाइट लिख सकते हैं। तो इस तरीके से आप यहाँ पे कुल मिलाकर अगर यहाँ पे सबका वैल्यू रख दीजिएगा, ओ सी के जगह पे टी, सी डी के जगह पे यू, उसके बाद यहाँ पे जो है हाफ ए डी के जगह पे टी, क्यों, क्योंकि ए से लेके डी तक जो वैल्यू है वो टी है, क्योंकि ओ से सी तक टी है।
फिर बी डी का वैल्यू, बी डी का बोले तो ये हाइट है ना, तो बी डी के जगह पे आपको जो पुट करना है वो B C minus C D put करना है। तो B C minus C D का मतलब क्या है, भी माइनस यू. तो एस बराबर जो फार्मूला होगा U T plus half A T square, इस तरीके से प्रूफ हो जाएगा। और आप इन चीज़ों को बार बार प्रैक्टिस करेंगे, बार बार प्रूफ करेंगे तो ये चीज़ें आसान हो जाएगी। तो आज हम लोग एक इक्वेशन को प्रूफ किए जिसका नाम है एस बराबर U T plus half A T square. That is very very important. हम लोग को याद रहना चाहिए ये तीन इक्वेशन कौन कौन सा, पहला भी बराबर u plus A T, दूसरा एस बराबर U T plus half A T square, और एक बच रहा है two A S is equal to V square minus U square. तो डियर स्टूडेंट्स, हम लोग ये जो इक्वेशन है उसका प्रूफ अगले दिन देखेंगे। आज की क्लास को यहीं तक ख़त्म करते हैं। तो अगले दिन हम लोग इस इक्वेशन को प्रूफ करेंगे और हो सके तो इस बेसिस पे हम लोग न्यूमेरिकल्स भी करेंगे। तो आज की क्लास को बस यहीं तक। आप चीज़ों को बिल्कुल प्रैक्टिस करते रहिए, मेहनत करते रहिए, कोई भी चीज़ें दूर नहीं हैं, आप अगर चाहेंगे तो आसानी से प्राप्त कर सकते हैं, बशर्ते आपको मेहनत करना पड़ेगा। तो इसी बात के साथ आज की क्लास को यहीं तक डन करते हैं। धन्यवाद।